हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इस 24 वर्ष की महिला के पाम के एनालिसिस करेंगे, इनके क्वेश्चंस के आंसर करेंगे। तो देखो, इनका सवाल इस प्रकार है कि इनके करियर को लेके इन्हें जानना है कि आगे का करियर कैसा रहेगा, कितना उन्नति कर पाऊँगे अपने जीवन में, सेल्फ इंडिपेंडेंट बन पाओगे, सेल्फ मेड कुछ कमा पाओगे कि नहीं, लव मैरिज होगा या arrange, जिसके साथ हूँ उसके साथ शादी करनी चाहिए कि नहीं, थर्ड वन कि आगे का जीवन कैसा रहेगा। ठीक है, तो बेसिकली इनको जानना है अपने career, love marriage, arrange marriage and अपने जीवन कैसा रहेगा, स्वस्थ रहोगे कि नहीं, इन सब विषयों पे इनको जानना है। ठीक है, तो देखिए इनके हथेली से मैं आपको कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा। आपकी हथ, इनको इनकी हथेली पे आपको फील हो रहा होगा कि बहुत से प्लेनेट का वीक पोर्शन जा रहा है, जैसे यहाँ बृहस्पति भी थोड़ा वीक जा रहा है, ये ये भी थोड़ा सा आपको वीक फील होगा, चूँकि मेहनती नेचर इंडिकेट कर रहा है, लेकिन ये थोड़ी बहुत दबी हुई है, मतलब पाम पे कोई विशेष स्ट्रेंथ नहीं दिख पा रही होगी रिगार्डिंग टू प्लेनेट, प्लेनेट के रिगार्डिंग पाम पे वैसे कोई बहुत अच्छी स्ट्रेंथ नहीं आ रही होगी। तो इसका क्या इफेक्ट या साइड इफेक्ट होता है? इसका मतलब होता है जो ग्रह है, कुछ ग्रह तो वीक जा रहे हैं, ठीक है, वो मैं पर्सनली पर्टिकुलरली इंडिकेट करूँगा जब मैं ग्रहों पे आऊँगा। लेकिन इसका दूसरा मतलब क्या होता है ना, ऐसे इंसान की शारीरिक स्थिति जो रहती है ना, वो थोड़ी वीक रहती है। इट मीन्स कि वो शरीर से कमज़ोर फील करेंगे अपने आप को, क्योंकि ग्रह मेनली आपके बेस को दर्शाती है और कहीं ना कहीं आपका बॉडी पावर, बॉडी वेट, ये भी कहीं ना कहीं बेस है आपका। तो कहीं ना कहीं पॉसिबिलिटीज़ होंगी कि इंसान कितना भी खाना खा ले, कुछ कर ले, इंसान में थोड़ी सी एनर्जी की प्रॉब्लम रहती है। ये चीज़ें देखी गई है, बहुत से केसेस में देखी गई है। तो पहला मतलब तो ये था। अब क्या ग्रह वीक है, क्या नेगेटिव फल आने हैं, सब पे विषय पर चर्चा करते हैं। इनको था करियर के विषय में जानना। तो देखो जैसा करियर इनका है, 24 वर्ष की आयु है, ठीक है, तो यहाँ एक लगभग इनकी 23 वर्ष की आयु में मान के चल लो, ये ये सॉरी यहाँ पर से आ रही है, ये देखो ये वाला पोर्शन मैं आपको दिखाऊं, वो शायद सत्ताईस वर्ष की आयु होगी। ये देखो तेईस वर्ष में हल्की सी कट है इनकी हथेली पर, ठीक है। तो ये कट मेनली रिप्रेजेंट करेगी कोई ना कोई प्रॉब्लम आई होगी, या फिर उतनी कोई विशेष कट नहीं है, लेकिन हाँ कोई ना कोई टेंशन जरूर हुई होंगी तेईस वर्ष में, थोड़ा एज थोड़ा सा वीक रहा होगा, ठीक है। और आगे का जीवन कैसा रहेगा करियर के रिगार्डिंग, तो देखो कुछ प्रोग्रेस रेखा तो है जो कि इनकी तीसवें वर्ष में बेसिकली इंडिकेट करे, लेकिन इंडिपेंडेंसी इनके जीवन में बाईसवें वर्ष से आगे होंगे, इक्कीसवें वर्ष मान के चल लो। ऐसे लोग तो मतलब शुरू से इंडिपेंडेंट ही रहना चाहते हैं, तो पूर्णतः इंडिपेंडेंसी ऐसे लोग की आ जाती है अर्ली लाइफ के एज में, ठीक है। इन मतलब अपना खुद का कम काम करना, खुद का खर्चा करना, खुद का करना, मतलब खुद का खुद का इंसान करते हैं। तो ये लगभग बीसवें वर्ष की आयु से इक्कीसवें वर्ष की आयु से मूलतः दिखता है ऐसे जातकों के हथेली पर। लेकिन ये लोग सत्रह वर्ष की आयु से इंडिपेंडेंट रहते हैं, क्योंकि इनके माइंड रेखा में कुछ डिस्ट्रैक्शन है, मैं दिखाऊंगा आपको, तो उस आधार पे, ठीक है। तो बेसिकली इंडिपेंडेंट तो ये है, और ये चूंकि प्रोग्रेस लाइन इनकी तीस वर्ष में है, तो यहाँ तीस वर्ष में कोई ना कोई उन्नति के योग दिख रहे हैं हमें, ठीक है, इनकी हथेली से। और एक लगभग इनके अट्ठाईसवें वर्ष में थोड़ी सी कट भी है, उसके बाद प्रोग्रेस रेखा है, ठीक है। तो मूलतः तीस वर्ष में कोई उन्नति है, लेकिन अब कितनी बड़ी उन्नति है ये भी एक सवाल था इनका।
तो मुझे फेट लाइन इनका बहुत डिस्टर्ब दिख रहा है इनकी हथेली पर, और वैसे कोई विशेष पावर इनके ग्रहों में नहीं दिख रही है। तो आपके एक्सपेक्टेशंस के आधार पे आपको उन्नति नहीं मिल सकते, ये श्योर बात है, ठीक है। ये आपकी हथेली से ये प्रॉब्लम है, इसके लिए रेमेडी करने की आवश्यकता है। अब देखो रेमेडी से पूर्णता तो सब चीज़ ठीक नहीं हो जाता, मैं ईश्वर तो हूँ नहीं, मैं ऐसा कुछ रेमेडी आपको थोड़ी दे पाऊँगा जिसके रिगार्डिंग आपको सारे कुछ पॉजिटिव आपके जीवन पे होने लगे। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर तय है कि जो तकलीफ़ आप झेल रही हो अपने करियर के रिगार्डिंग, अपने लाइफ में और बहुत सी चीज़ों के रिगार्डिंग, उन चीज़ों में थोड़ी सी कमी आएगी। ये करती है बेसिकली रेमेडी। बोलता हूँ मैं सही और सही चीज़ पर मैं अडिग रहता हूँ, ठीक है। तो ये होता है रेमेडी का मतलब। हाँ, अब मैं बार बार एक चीज़ बोलता हूँ, आपकी प्लेनेट की पोर्शंस अच्छी है तो अगर आप रेमेडी करोगे तो कहीं ना कहीं उसके जो इफेक्ट है, जो हीलिंग पावर रहती है, इट मीन्स कि जो आप में आ, काम करने की पावर रहती है ना, वो जल्दी इफेक्ट करती है। इट मीन्स कि आपकी जल्दी रिकवर होती है कोई भी चीज़ है, जो चीज़ें गड़बड़ स्थिति या गड़बड़ अवस्था में जा रही हैं। लेकिन पूर्णता रेमेडी से हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं होता, वो आपके पाम के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन से पाम पे कितना इफेक्ट आना है। तो ये रेमेडी करेंगे तो इनकी लाइफ में जो दिक्कतें हैं इनके ग्रहों के रिगार्डिंग, उसके नेगेटिविटी में थोड़ा सा वो कमी करेगा। इट मीन्स कि इनको थोड़ा सा रिलैक्स और रिलीफ फील होगा कि नहीं अब चलो ठीक है, लाइफ धीरे धीरे आगे चल रही है, उसका आपकी मेहनत पर डिपेंड करेगा। भाग्य रेखा में बहुत डिस्टर्ब है, कभी चली कभी नहीं चली, यहाँ से फिर कट गई। तो मूलतः इनकी भाग्य रेखा का वैसा कोई विशेष इनकी हथेली पर साथ है नहीं। अब छोटी छोटी अमाउंट में इनकी भाग्य रेखा है तो वो छोटी छोटी अमाउंट में दिखा रही है, मतलब इधर इधर इतना इसने इन्वेस्ट किए, इधर से ये उम्मीद है तो चलो वो चीज़ें आ जाएं तो मैं कुछ आगे कर लूँ। तो बेसिकली इन चीज़ों का इनके भाग्य रेखा डिनोट कर रही इनकी हथेली पर कि छोटे छोटे अमाउंट में तरक्की कामयाबी। इट मीन्स कि छोटे अमाउंट में सक्सेस, कोई बहुत बड़े अमाउंट में भारी सक्सेस वाली ये हथेली या ये भाग्य रेखा नहीं है, ठीक है। टू बी वेरी फ्रैंक, अपने प्रोफेशन के साथ मैं बहुत फ्रैंक हूँ, तो जो भी जन मेरे से एनालिसिस कराते हैं उनको सीधा सीधा सच से रूबरू कराता हूँ, क्योंकि अगर आप सच जानोगे तभी तो अपने रिगार्डिंग उसको सही करने के लिए कुछ रेमेडियाँ वगैरह कर पाओगे। तो जब सच जानोगे ना तो फिर रेमेडी कहाँ से कर पाओगे। तो बस मैं सच पे रहता हूँ, ठीक है। तो सम रहेगा आपके, चूँकि मेहनत कश पाम है, जब ऐसा कुछ पाम की हथेली की इंडिकेशंस बने या फिर ऐसे पाम में कुछ प्लैनेट के इंडिकेशंस बने तो बेसिकली वो कर्म प्रद हाथ होते हैं, ठीक है। इट मीन्स कि वैसे लोग कर्म जितना करेंगे उस आधार पर उनको सक्सेस मिलेगा, और कभी कभार देखा गया कि कम ही अमाउंट में मिलता है उस कर्म के आधार पर भी। तो वो कभी ऐसा होगा ना कि मतलब इस साल अच्छा चला गया, अगले साल फिर थोड़ा सा वीक चला गया, तो मतलब ऐसी चीज़ें चलती रहेंगी जीवन पर, क्योंकि भाग्य रेखा है कुछ अच्छे इंडिकेशन है, लेकिन वो कुछ एज के बाद है, वो मैं एज भी डिनोट करूंगा और उनके जीवन रेखा से काफ़ी टैली कर रही हैं। जैसे ये तैंतीसवें वर्ष के बाद है, इनके तीस वर्ष के बाद ही प्रोग्रेस रेखा का भी योग मुझे दिखा इनकी हथेली पे आप देखो तो, तो कहीं ना कहीं ये कुछ चीज़ें हैं जो इनको मीडियम लेवल की उन्नति करवाएगी। इनके तीस वर्ष के बाद मूलतः ये चीज़ें दिख करेंगे, उससे पहले की ज़िंदगी कभी उतार कभी चढ़ाव इस टाइप की इनको देखनी पड़ेगी अपने जीवन में, ठीक है।
आइए आगे चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन था लव करूँ या arrange. तो देखो लव वाली जो स्थिति इनकी हथेली पर बन रही थी थोड़ी, ये देखो ये ये लाइन अटैच कर गई, तो लव वाली जो स्थिति थी वो मुझे लगभग फील हो रही थी तेईस वर्ष की आयु से ही, ठीक है। तो कुछ ना कुछ इन्फेचुएशन या फिर अट्रैक्शन का कुछ या कुछ चीज़ें हुई होंगी लव के रिगार्डिंग, ठीक है। तो वो मुझे फील हो रही थी। अब मैरिज करना ठीक रहेगा कि नहीं, जिस बंदे के साथ हो कि नहीं वो ठीक रहेगा कि नहीं, जिस बंदे के साथ आप हो वो चीज़ें मैं नहीं आपको बता सकता, क्योंकि वो मेरे बस के बाहर की चीज़ है, वो किसी के भी बस के बात नहीं है। अब दोनों का पाम आए तो फिर मैं मिला के कुछ चीज़ें बता दूँ, कुछ चीज़ें क्या बहुत सी चीज़ें बता दूँ, लेकिन ऐसे सिर्फ आपके हथेली से ये बता पाना तो देखो मैं बुड़बक बनाने वाला काम नहीं करता, बेवकूफ़ बनाने वाला काम नहीं करता कि अपने मर्ज़ी से कुछ योग निकाल के ले आऊँ वो बता दूँ, वो चीज़ें हमसे नहीं होती, ठीक है। जो भी चीज़ें करूँगा, जो भी चीज़ें बताऊँगा, टू द फैक्ट बताऊँगा, जो चीज़ें का रियल मतलब है वो उन चीज़ों के विषय में ही चर्चा करूँगा। अब मैं आपके हथेली से उस बंदे के विषय में कैसे बता दूँ, ठीक है। ये पूछो मेरे से कि आपके लिए लव मैरिज अच्छा या arrange, ये चीज़ें मैं बता दूँगा, ईजी में बता दूँगा, लेकिन पर्सनली उस बंदे के विषय में नहीं बता सकता। I am sorry. हाँ, ये चीज़ें मैं बता रहा हूँ कि आपको मैरिज करनी चाहिए, लव या arrange, या क्या ज़्यादा अच्छा रहेगा और किस चीज़ की प्रबलता हथेली पर, वो चीज़ें मैं बताता हूँ, ठीक है। तो ये कुछ इंडिकेशंस हैं, लेकिन आप देखो तो बृहस्पति उतना ज़्यादा बैलेंस नहीं किया आपकी हथेली पर, मीडियम में, और शुक्र भी डैमेज स्थिति मुझे दिख रहा है, ठीक है। और कहीं ना कहीं चंद्रमा तो जा ही जा रहा है, तो ऐसे में लव मैरिज इंसान का सक्सेस करता है नहीं। ट्राई कर लो, कोशिश कर लो, तो मुझे नहीं लगता कि आपका लव मैरिज सक्सेस करेगा। अब देखो एकदम क्लियर तो नहीं मैं बोलूँगा, ये कुछ चीज़ें होती है, कुछ चीज़ें पड़े भी हो जाती है, एक्सेप्शंस भी होते हैं बहुत सी चीज़ें, लेकिन जैसे स्थिति बन रही है ना, ऐसे इंसान डिस्टर्ब रहते हैं थोड़े थोड़े, ऐसे इंसान के माइंड पर कंट्रोल नहीं रहता, ठीक है। कभी वो चीज़ें चाहिए, कभी वो चाहिए, मतलब हमेशा इनका माइंड जो है ना डिस्ट्रैक्ट करते रहता है, चूँकि ग्रहों के स्ट्रेंथ में कमी है और शुक्र बेसिकली आपके डिवोशन को दिखा रहा है, आपके डिनोशन, आपके डेडिकेशन को दिखा रहा है उस बंदे के प्रति, कि आपके लॉयल्टी को दर्शा रहा है, तो कहीं ना कहीं ये शुक्र में थोड़ी वीकनेस है, तो थोड़ी डिवोशन में थोड़ी कमी आ सकती है। चीज़ें ऐसी हो सकती है ना कि आपको फील होगा नहीं ये मेरे लिए सही नहीं है, ठीक है। एक समय ऐसा आ जाएगा ना कि आपको सब चीज़ें उसकी बेकार लगने लगेगी, ठीक है। इट मीन्स कि मतलब ये कुछ सही नहीं कर रहा, ये नहीं कर रहा, तो वैसे स्थिति में कैसे चलेगा, सक्सेसफुल होगा। तो ऐसे हाथ वाले इंसान को ना मेरे तरफ से सजेशन रहता है कि ऐसे इंसान को arrange मैरिज की तरफ ही जाना चाहिए। देखो arrange मैरिज भी आपका थोड़ा डिस्टर्ब ही दिख रहा है आपकी हथेली से, हथेली से वैसा कोई बहुत स्ट्रॉन्ग इंडिकेशंस नहीं आ रहे हैं, उसके लिए कुछ रिगार्डिंग उपाय करने होंगे आपको, कहीं ना कहीं सार्थकता रहेगी उपाय में। तो जो arrange मैरिज की भी स्थिति आपकी हथेली से हमें दिख रही है वो थोड़ा डिस्टर्ब भी दिख रहा है। जो उसमें ये होगा ना कि आपको थोड़ा सा मतलब ये एक चीज़ रहेंगी कि चलो डिस्टर्बेंस है भी तो अब माता पिता के मर्ज़ी से कर ली मैंने तो कहीं ना कहीं मैं निभाऊँगी, लेकिन डिस्ट्रैक्शन तो उसमें भी रहेगा आपके। और चूँकि लव मैरिज में तो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन है, आपके पसंद, चूँकि आपका माइंड आपके कंट्रोल में नहीं है, ठीक है, ये सच्चाई है। तो आपकी जो चॉइस होगी ना, वो आपको ही नहीं पता होगा कि मैं, मुझे क्या चाहिए, मैं, मुझे क्या चॉइस चाहिए। कुछ दिन के बाद कुछ चीज़ें विपरीत हो जाएँगी, चीज़ें बदल जाएँगी, आपके डिवोशन में कमी आ जाएगा, आपकी डेडिकेशन में कमी आ जाएगा, आप कुछ और सोचने लगोगी, आपको फील होगा कि मैं गलत कर रही हूँ या फिर मैं जिसके साथ हूँ वो मुझे नहीं समझता, मतलब प्रॉब्लम होने लगेगी आपके साथ। तो इसलिए ये प्रॉब्लम और ना बढ़ जाए तो लव मैरिज के लिए ठीक स्थिति नहीं है। और ऐसे शादी आपकी लेट होनी है आपकी हथेली से, वो श्योर सर्टन दिख रही है मुझे, यहाँ से वो योग आ रहे हैं। और कहीं ना कहीं जब शुक्र बृहस्पति और चंद्रमा उतना बैलेंस नहीं तो इंसान की शादी लेट होती है। तो आपकी बैकग्राउंड काफ़ी अच्छी दिख रही है, सूर्य बुध का पोर्शन अच्छा तो बैकग्राउंड काफ़ी अच्छी रहती है। तो अगर आपके माता पिता आपके लिए लड़का चुनेंगे ना तो बहुत अच्छा ही चुनेंगे, ठीक है। तो बेसिकली आपको अरेंज मैरिज की तरफ जाना चाहिए। अब आप पूछोगे कि तो फिर लव मैरिज किसे करना चाहिए, ठीक है। तो लव मैरिज उसे करना चाहिए जिसका शुक्र स्ट्रांग हो, बृहस्पति स्ट्रांग हो, उसमें समझदारी रहती है, ठीक है। बृहस्पति इसकी दार्शनिक सोच रहती है। तो अगर उसको कभी ऐसा कुछ होता भी है ना, लव वव का कोई इशू या फिर कोई चीज़ें होती भी है ना, तो वो ऐसे इंसान को चुनते हैं ना जो उसके लिए डेडिकेटेड हो। अगर वो ऐसा नहीं भी रहे तो वो इंसान में इतना पावर होता है ना जिसकी बृहस्पति प्रबल है कि वो उसको उस टाइप से ढाल देता है या अपने आप को उस टाइप में ढाल लेता है। यही प्रॉब्लम आपके साथ दिख रही है कि आप अपने आप में उसको ढाल नहीं पाओगे जैसे वो बंदा होगा, ठीक है। आपको उससे प्रॉब्लम आने लगेगी उस चीज़ों से। तो बेसिकली लव मैरिज अगर आप करोगी तो टेंशन में आपका लाइफ रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें नहीं हो, टेंशन क्रिएट नहीं हो आपके जीवन में, तो आप लव मैरिज की तरफ मत जाओ। अगर कुछ चीज़ें हमारी समझ में आ रही है, कुछ सही लग रही हैं, तो आप arrange करो, आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। थर्ड वन क्वेश्चन था कि आगे करियर में कितना बड़ा अचीवमेंट, कितना बड़ा अचीवमेंट पा पाऊँगी। तो देखो कितना बड़ा का मैंने पहले ही बताया आपको कि पाम पे वैसे कोई कंसंट्रेशन के योग भी नहीं दिख रहे हैं, तो फेट लाइन का वैसा कोई विशेष साथ नहीं दिख रहा, तो मतलब सम सम आपका जीवन चलेगा। हाँ, बत्तीस वर्ष में थोड़ी सी मीडियम स्तर मॉडरेट लेवल की सफलता दिखेगी आपको, नहीं कुछ चीज़ें बदल रही है, कुछ चीज़ें हो रही है। वैसे कोई उसके बाद वैसे कोई विशेष प्रबलता वाले योग आपकी हथेली पर नहीं है, नॉर्मल नॉर्मल है। इंडिपेंडेंसी चूँकि है तो अपना कमाओ वमाओ करोगी, ठीक है। कॉन्फिडेंस रहेगा, चूँकि कॉन्फिडेंस की लाइनें बहुत अच्छी है आपकी हथेली पर, मैं दिखाऊंगा कहाँ से है। तो बस आपको ये फील होगा कि मैं कर लूँगी, मैं कर लूँगा। कहीं ना कहीं एक पीरियड ऐसा आएगा ना कि आप थोड़ा डिप्रेशन भी में भी जा सकती हो, वो आपकी एज चल रही है अभी फ़िलहाल पच्चीसवें वर्ष से आपका डिप्रेशन के योग स्टार्ट है आपकी लाइफ पर, चूँकि चंद्र पर कुछ योग बने हुए हैं और मैं वो दिखाऊंगा क्यों, तो उसके लिए भी कुछ रेमेडी मैं आपको दूंगा। तो कहीं ना कहीं करियर में वैसे कोई बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं दिख रही है फिलहाल की हथेली से, ठीक है। अब मैं झूठ बोल के कोई काम नहीं करूँगा, जो सच्चाई है वही होना है। अब ऐसा नहीं कि मैं भगवान हूँ, लेकिन बहुत से पाम देखे हैं ना, तो वही चीज़ें होता है जो बेसिकली मेरा प्रेडिक्शंस होता है। नाइन्टी नाइन्टी परसेंट तो ज़रूर होता है, ठीक है। अब ये मैं नहीं बोलूँगा हंड्रेड परसेंट होता है, लेकिन नाइन्टी नाइन्टी परसेंट तो देखने को मिलता है, ठीक है।
फिर चलते हैं अब बहुत सी चीज़ों में, अब मैं भगवान तो नहीं, ईश्वर तो नहीं, हो सकता है कि कुछ चीज़ें गलत भी हो जाए। अब देखो मैं अपना कभी तारीफ़ नहीं लेता, ठीक है। मैं ये नहीं कहता कि लोग मुझे भगवान समझ लें ना, मैं इंसान हूँ, एक्सपीरियंस है हमारा, डिवोशन है इस फील्ड में, और कहीं ना कहीं लोगों के प्रति स्नेह है, प्यार है, तो सच्चाई बेसिकली मैं बताता हूँ, ठीक है। और सच्चाई जो लोग सुनना चाहते हैं वो बहुत खुश रहते हैं मेरे से, ठीक है। उसके रिगार्डिंग वो उपाय भी कर सकते हैं। तो बेसिकली सच जानना है तो फिर हमारे पास आ जाओ मेरे भाई। अगर तुमको लगता है कि नहीं आ, मुझे अपना तारीफ़ सुनना है, मैं अरबपति बन जाऊँ बैठे बैठा, यार बैठे बैठा ही कैसा अरबपति बन जाओगे यार, ठीक है। एक नॉर्मल साइंस आपको सिर्फ अरबपति थोड़ी बना सकता है, उसके लिए बहुत सी चीज़ें होती है ना। वो क्यों होती है, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ लो। बृहस्पति अच्छी है, दिमाग अच्छा होगा, दार्शनिक सोच होगा। चंद्रमा अच्छी है, लोगों से जुड़ाव रहेगा, पैसे अच्छे आएंगे जीवन पर। मंगल अच्छी है, एनर्जी अच्छी रहेगी। तो कहीं ना कहीं सारों चीज़ों का एक कॉम्बिनेशन होता है जो आपको उतना बड़ा कामयाबी दिलाता है। एक चीज़ से थोड़ी कुछ होता है, तो बैठे बैठाए कुछ नहीं होता है। रियल प्रेडिक्शन, सही प्रेडिक्शन चाहिए ना तो मेरे पास आओ, अगर मेरे ज्ञान सही लगे तो, ठीक है। और कोई भी फालतू लाइन में नहीं निकालता भाई, कोई भी फालतू लाइन में नहीं निकालता कि मैं कोई फालतू लाइन निकाल के आपको मिस मिसगाइड करूँ या मिसअंडरस्टैंड करूँ, तो वो सब नहीं। बहुत पढ़ा लिखा इंसान हूँ, ठीक है, वैसा कुछ नहीं करता मैं, सच्चाई पे रहता हूँ, वही चीज़ें काम आती है, वही चीज़ें घटित होती हैं, ठीक है। तो सच्चाई पे रहो। चलो आगे चलते हैं, इनके जनरल एनालिसिस की तरफ, इनके पाम की तरफ चलता है और देखिए कौन सी बातें क्लियर होंगी। सबसे पहले देखो फिंगर के बीच इनके गैप है, ठीक है। मैं आऊँगा उस बुद्ध फिंगर पे भी मैं आऊँगा। तो ये जब फिंगर के बीच गैप रहे ना, तो कहीं ना कहीं इंसान बहुत खर्चीला प्रवृत्ति का था। इंसान के खर्चे उनके कंट्रोल में नहीं होते, ठीक है। खर्चे तो अनाप शनाप होते हैं, खर्च करने से पैसे लोग कभी अपना पर्स नहीं देखते, ठीक है। उसके बाद देखो तो फिंगर जुपिटर छोटी रह रही है, सन बड़ी रह रही है। सन की डिवोशन जो है इनकी इनकी सैटर्न की तरफ है, लेकिन जब यहाँ से अटैच्ड नहीं है तो ऐसे लोग का वैसा कुछ नहीं होता, बहुत अच्छा कैलकुलेशन होता है, नहीं होता है। जब ये कब होता है ना, जब ये दोनों अटैच्ड रहे, इस बीच में गैप नहीं रहे, चूँकि उसके बाद ही आप कह सकते हो कि नहीं वैसा इंसान का कैलकुलेशन बहुत अच्छा होता है, लेकिन हाँ, हिम्मत रहेगा, हिम्मत में कोई डाउट नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। सन फिंगर के झुकाव सैटर्न की तरफ है, तो कहीं ना कहीं एक टैलेंट तो जरूर होगा जिससे लोग इनको जाने। तो ऐसे लोग बेसिकली टैलेंटेड होते हैं, ठीक है। टैलेंट को सही आयाम दिखाना, उसके लिए सूर्य रेखा चाहिए कि आपको सही उसका पहुंच मिले, आयाम मिले, या फिर सही उसका प्राइड मिले आपको, तो वो बेसिकली कम है, लेकिन टैलेंटेड तो होंगे ही। किसी ना किसी एक फील्ड में इनकी टैलेंट जरूर दिख रही है हमें, जो कि उनको पैसा देगी इनके जीवन में। अब बुद्ध फिंगर देखो तो इनकी सट रही है एकदम, तो ये कहीं ना कहीं बिजनेस प्रोस्पेक्टस से बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसे लोग बिजनेस माइंडेड होते हैं और कहीं ना कहीं बिजनेस को ही अपना करियर बनाते हैं। और ऐसे लोग पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में वैसा कोई करियर रहता नहीं है ऐसे लोगों का, कुछ भी कर लें लेकिन पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में थोड़ी प्रॉब्लम आती है, ठीक है, डिस्ट्रैक्शन रहता है, कंसंट्रेट नहीं कर पाती, बहुत तरह की इश्यूज रहती है। तो ऐसे लोग बेसिकली बिजनेस की तरफ मोटिवेट होते हैं और कहीं ना कहीं बिजनेस की तरफ आकर्षित होते हैं, ठीक है, अट्रैक्ट होते हैं। तो ऐसे लोग को बिजनेस में मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं सूट भी करता है ज़्यादा।
उसके बाद देखो तो कुछ लूप बन रही है तो देखो इनके हथेली पर ना ऐसी कुछ लूप बन रही है। तो जब ये दो लाइनें शन और सैटर्न की मिले तो कहीं ना कहीं इस दोनों में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। तो अगर ये सीधी लूप बन जाए ना तो सन और शनि में पिता और पुत्र का रिश्ता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये दोनों अटैच्ड एक दूसरे के समांतर आ गई तो इंसान की मति भ्रम हमेशा करेगी। इंसान के लाइफ में ऐसे कोई डिसीजंस हो जाएँगे जिसके रिगार्डिंग उनको काफ़ी अच्छे साइड इफेक्ट झेलने पड़ सकते हैं, या फिर इनको फील होगा कि मैंने कुछ गलत सोच लिया या मैंने कुछ गलत डिसीजन ले लिया जिसके रिगार्डिंग मुझे साइड इफेक्ट आ रहे हैं। तो इसके लिए भी एक रेमेडी है, वो मैं करवाऊँगा इनसे। फिर देखो तो इनकी हथेली पर जुपिटर, तो देखो जुपिटर इनका मीडियम है, लेकिन कुछ हार्ट लाइन के ब्रांचेस यहाँ पर आए। जब जुपिटर की तरफ हार्ट लाइन के ब्रांचेस आए तो कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार की, चूँकि अगर जुपिटर वीक रहे तो वीक रहे तो इंसान के इमोशंस उनके कंट्रोल में नहीं होते, उनका उसका दिल उसके कंट्रोल में नहीं होता। कभी अभी खुश है तो कल के थोड़ा देर में रोने लगेंगी, अभी रोए रो रही हैं तो थोड़ी देर में हंसने लगेंगे, तो मतलब उनके इमोशंस बेसिकली उनके कंट्रोल में नहीं होते, ठीक है। और कहीं ना कहीं अपने बात विवाद से या फिर अपने बोली चाली से या फिर अपने हो सकता है अपने किसी नेचर से अपने दोस्तों के बीच हो सकता है मे भी चांसेस हैं कि टूटने टूटाने के भी चांसेस बने। इट मीन्स कि हो सकता है कि ऐसे लोग कुछ ऐसा बात बोल देंगे, यूज़ कर देंगे वर्ड, या फिर कुछ चीज़ें ऐसे घटित हो जाएंगी जिसके रिगार्डिंग उनके दोस्त कभी नहीं बन पाएंगे सच्चे। तो ये प्रॉब्लम बेसिकली रहती है। उसके बाद क्या है ना, कुछ रेखाएं बन रही है जुपिटर पर जो कि कहीं ना कहीं नॉर्मल स्तर की धार्मिक आस्था रिप्रेजेंट कर रही है और कहीं ना कहीं नॉर्मल स्तर की मनी मैनेजमेंट। मीडियम में जुपिटर है तो नॉर्मल स्तर का वैल्यू मान सम्मान रहेगा। ये प्राइड के लिए तरसते रहेंगे, लेकिन इनको फील होगा कि मैं तो कर रही हूँ कर रही हूँ, मुझे वैसा कोई इफेक्ट नहीं दिख रहा, ठीक है। लेकिन नॉर्मल स्तर की वैल्यू मिलेगी, वैसा कोई विशेष नहीं। सैटर्न की पोर्शन देखो तो सैटर्न यहाँ से दबाव है तो देखो लो लेबोरियस होंगी, मेहनती होंगे, मेहनती में कोई डाउट नहीं है, और शरीर पतला दुबला होगा क्योंकि सैटर्न की यहाँ पर जब झुकाव हो जाए, यहाँ पर कोई मांसल नहीं रहे तो फिर बॉडी में उतने कोई ज़्यादा हैवी नहीं होती। और साथ में क्या है ना, यहाँ पर दबाव नहीं है उतना, ठीक है। यहाँ पूरा पूरा एकदम दबा हुआ है, इट मीन्स तो मेहनत का फल मिलने में परेशानी होगी, बीस से तीस परसेंट ही फल मिलता है ऐसे लोग को मेहनत का। कुछ योग बने हुए हैं सैटर्न पर, ये जीवन का लास्ट पीरियड में हो सकता है मे बी चांसेस है कि कुछ उन्नति करवाए, ठीक है, वो मैं आगे रेखा बताऊंगा। और सूर्य लाइन थोड़ी मिसिंग है, पैतृक संपत्ति की तरफ से आ रही है, सूर्य बुध की पोर्शन स्ट्रांग है तो पिता की तरफ से सपोर्ट होगा, पैतृक संपत्ति अच्छी होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन सूर्य रेखा में डिस्ट्रैक्शन है तो यहाँ से हल्की सी एक निकल गई, यहाँ से, से निकल गई, तो ये कोई क्लियर सूर्य रेखा नहीं है जो एग्जैक्ट बननी चाहिए, तो इंसान काफ़ी डिस्ट्रैक्ट रहेगा। अपने सम्मान के लिए इंसान बहुत ट्राई करेगा, लेकिन पता चलेगा कि कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती है कि सम्मान मिल ही नहीं पाता। तो और कहीं ना कहीं कंसंट्रेशन में इशू होगा, यूँ ये कर लो वो कर लो, यहाँ चली जाऊँ वहाँ चली जाऊँ, मतलब इंसान भटकता है थोड़ा। जब सर लाइन थोड़ी सी मिसिंग रहती है तो इंसान थोड़ा भटकता है। तो उसके लिए एक उपाय है जो काफ़ी कारगर है। मंगल इनका थोड़ा वीक ज़्यादा है तो एनर्जी कम रहेगी बॉडी में, फील होगा कि मैं एनर्जेटिक कम फील कर पा रही हूँ। अब इंसान देखो, अब एज है तो एज के हिसाब से थोड़ा बहुत एनर्जेटिक हो जाते हैं लोग बाग, लेकिन ऐसे कंडीशन में ना मे बी चांसेस होते हैं कि कोई ना कोई मेडिसिन इनको लेना पड़ता है इनके जीवन के फोर्टी ईयर्स के बाद, मतलब कोई ना कोई इनको प्रॉब्लम होती है जिसके रिगार्डिंग इनको मेडिकेशन का सहारा लेना पड़ता है। और चूँकि ये मंगल वीक है तो लॉजिकल में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो, कभी कभार ही ब्लैंक हो जाएंगे ऐसे इंसान कि मैं क्या कर रही हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, बस मैं करे जा रही हूँ, मतलब ब्लैंकेस की शिकायत रहती है मेनली।
फिर देखो इनकी हथेली पर चंद्रमा चंद्रमा थोड़ा वीक ज़रा, लेकिन चंद्र को सपोर्ट की कुछ लाइनें बनी हुई, हल्की सी चंद्र पे क्रॉस बनी हुई, तो थोड़ा डिप्रेशन इंडिकेट कर रही है। पच्चीसवें वर्ष में मूलतः डिप्रेशन में लोग आते हैं, पच्चीस सत्ताईस वर्ष का एक पीक एज है। तो इस एज में आपको रेमेडी कर लो चंद्र के लिए, चूँकि आप डिप्रेशन से बचोगी थोड़ा, तो बेसिकली ये डिप्रेशन इंडिकेट कर रही है, ठीक है। और चंद्रमा थोड़ा वीक जा रहा है तो पर्सनैलिटी थोड़ी सी मीडियम स्तर की हो सकती है, पर्सनैलिटी के रिगार्डिंग थोड़ी सी इनको कमी फील हो सकती है कि और थोड़ा होता तो अच्छा रहता। और चंद्रमा जब थोड़ा वीक जाए ना तो इंसान कभी कभार ना नर्वस फील करता है, ठीक है, मतलब मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा डिप्रेस फील करता है। इट मीन्स कि इंसान सोचता सही है, करता सही है, लेकिन कुछ ऐसे काम कर जाता है जिनका कोई मतलब नहीं बनता, जो उनको ही नहीं पता होता कि मैं क्या कर रही हूँ। ये थोड़ी प्रॉब्लम है। हाँ, कुछ योग बन रहे हैं ना जो कि इनको फॉरेन की यात्राएँ वगैरह की तरफ आकर्षित करेंगे और कहीं ना कहीं पॉसिबिलिटीज़ होंगी कि वो थोड़ा सा जा पाए। शुक्र इनका देखो कितना दबा हुआ है, तो शुक्र दबा हुआ तो इंसान थोड़ा सुस्त रहता है, ठीक है, इंसान सुस्ती रहेगी और इंसान में ना आ, मतलब ललक तो रहती है, लेकिन कहीं ना कहीं ये शुक्र नेगेटिव वे में जा रहा है। तो जब थोड़ा शुक्र नेगेटिव वे में जाना तो फैमिली लाख लग्जरी का शुक्र है, लेकिन कहीं ना कहीं उसमें कमी कराता है ये लग्जरी का सुख में। इंसान को थोड़ा सा ऐसा मतलब प्रॉब्लम दे देता है ना पर्सनैलिटी के रिगार्डिंग, या फिर कुछ चीज़ें ऐसी कर देता है इनके शादीशुदा ज़िंदगी में ना, जो कि इनको थोड़ा सा उसके रिगार्डिंग सोचना पड़ता है, इनको तकलीफ़ होती है। तो ये शुक्र इनका सही नहीं जा रहा मेरे अकॉर्डिंगली, ठीक है। तो बेसिकली ऐसे लोगों को ऑब्वियस सी बात है कि ऐसे लोगों को थोड़ा सा परेशानी होगा अगर ये लोग आर्टिस्टिक फील्ड में जाएं या फिर क्या कहते हैं उसमें अपना करियर बनाना चाहें या फिर डांस वांस के फील्ड में अपना करियर बनाना चाहें, तो उन उन क्षेत्र में ना शुक्र के रिगार्डिंग क्षेत्र में मॉडलिंग हो गया, डांसिंग हो गया, आर्टिस्टिक फील्ड हो गया, कलाकार का फील्ड हो गया, उन क्षेत्रों में इन लोगों को प्रॉब्लम क्रिएट होता है। चूँकि इसलिए मैंने ये वर्ड यूज़ किया क्योंकि ये थोड़ा उस करियर में है, तो उस करियर में अगर इनको अपना करियर बनाए ना, उस फील्ड में है, तो उसके उस फील्ड में अपना करियर बनाने में ऐसे लोगों को तकलीफ होगा कि शुक्र इनको सपोर्ट नहीं कर रहा। और यही शुक्र मेन सामाजिक सुख में अवॉइड अवॉइडेंस लाता है, सामाजिक सुख में कमी कराता है, ठीक है, दाम्पत्य जीवन के सुख में कमी कराता है, पारिवारिक सुख में थोड़ा टेंशन क्रिएट करता है। तो ये बेसिकली शुक्र का काम है। फिर देखो मंगल इनका मीडियम है, तो ये थोड़ा एनर्जेटिक रहेंगे इस मंगल के रिगार्डिंग, तो कहीं ना कहीं दोनों बैलेंस की तो मीडियम स्तर की एनर्जी रहेगी। मंगल रेखा कुछ बनी हुई है तो कहीं ना कहीं इनको एनर्जी प्रदान करेगा इनके जीवन में लड़ने से, और कुछ लड़ने की क्षमता को प्रदान करेगा। कुछ टेंशन की लाइनें बनी हुई हैं तो इंसान बेसिकली टेंशन लेता है, ठीक है, टेंशन का नेचर रहता है। अब देखो इनका थंब, तो थंब देखो तो सेकंड फैलेंस का दबाव है, सम्मान की रक्षा करने में प्रॉब्लम आएगा, लेकिन डिजायर्स खूब है, तो डिजायर्स के लिए आयाम, डिजायर्स के लिए एक प्लेटफॉर्म के लिए इनके ग्रहों में बेस नहीं है, ठीक है। तो डिज़ायर्स तो बहुत रहेंगी, मेहनती तो बहुत होंगी, लेकिन कहीं ना कहीं एक प्लेटफॉर्म के लिए तरसेंगे, ठीक है, वो इनकी प्रॉब्लम दिख रही है, तो उसके रिगार्डिंग कुछ रेमेडी हैं। अब देखो पूर्णता इफेक्ट तो मैंने पहले बताया कि थोड़ा टाइम लेगा, लेकिन कुछ ना कुछ तो इफेक्ट आएगा। फर्स्ट बैलेंस थोड़ा लचीला है इनका, ठीक है, तो कहीं ना कहीं इंसान लचीला स्वभाव का होगा, कभी इधर चेंज हो जाएगा, कभी उधर चेंज होगा, मतलब माइंड चूंकि ऐसे इंसान का चेंज होता रहता है, तो कहीं ना कहीं अच्छी चीज़ें हैं। अब समय के इंसान आधार पर इंसान को चेंज भी होना चाहिए। तर्क और इच्छा शक्ति अच्छी है, इस इच्छा प्लस लॉजिकल माइंड है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो डिस्ट्रैक्ट नहीं है इनका, सही है।
फिर देखो इनकी हथेली पर इनकी माइंड रेखा, इनके सॉरी इनके जीवन रेखा बहुत अच्छी है। एज में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एक लाइन फॉरेन की तरफ, यात्रा की तरफ रिप्रेजेंट करी, सब लाइनें जो मूलतः होती है ना, बेसिकली ये सब थोड़ा फॉरेन की तरफ इंडिकेट करती है, ठीक है, फॉरेन यात्राओं की तरफ। और वो जीवन का लास्ट पीरियड में था और कुछ स्टार्टिंग फेज है ना, कुछ दबाव भी झेल रही है अपने जीवन के लगभग अठारहवें वर्ष की आयु से। पंद्रहवें वर्ष के मान के चल लो, क्योंकि वहाँ से भी एक दबाव थी, पंद्रह वर्ष से लेके जब लोग तेईस चौबीस तक दबाव झेल ही रही है कंटिन्यू। ये कुछ जालीनुमा आकृति यहाँ पर आपको फील होगा, हल्की इसकी बनी हुई है। एक प्रोग्रेस भी थी इनकी लगभग इनके अठारहवें वर्ष में, ठीक है, लेकिन वो फिर इस माइंड रेखा के हिसाब से दब गई, वो डिपेंडेंसी थी इनकी माइंड रेखा के हिसाब से लगभग इनकी एज ये मान के चलो इक्कीस वर्ष की आयु तक, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा इंडिपेंडेंट हुई होंगी, हल्की सी प्रोग्रेस रेखा है। फिर ये लगभग कटी है, लगभग अट्ठाईसवें वर्ष में कटी है, ठीक है, और ये लगभग इनकी तेईसवें वर्ष में। तो ये कुछ नॉर्मल प्रॉब्लम्स थे, तेईसवें वर्ष में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई होगी इनको जीवन में, फिर इनके जीवन रेखा स्मूथ है। फिर यहाँ लगभग इनकी सत्ताईसवें अट्ठाईसवें कट कटी, फिर एक तीस वर्ष के बाद दो तीन प्रोग्रेस रेखा है, फिर हल्की सी कटी इनकी लगभग बत्तीस वर्ष के राउंड, तो फिर आगे सही चल रही है। ये सब जो लाइन है ना, ये चूँकि माइंड रेखा जीवन रेखा निकलने वाली ऐसी लाइन है ना जो आपको पावर रिप्रेजेंट करती है, पावर देती है आपको, मतलब लड़ने की एक माइंड रेखा को चूँकि ये ब्रांच है, तो ये कहीं ना कहीं आपको उस एज में, पार्टिकुलरली उस एज में आपको एनर्जी प्रदान करेगा, ठीक है। तो, तो अगर किसी हथेली पर तो आप देख सकते हो इनकी एनर्जी दिख रही है, इनके लगभग इनकी जो आयु है वो इनके तीस वर्ष के बाद से इनको एनर्जी प्रदान कर रही है ये रेखा है। फिलहाल का जिनका माइंड रेखा का स्थिति है तो ये लगभग इनके तीस वर्ष तक डिस्टर्ब है, जैसा इनकी हथेली में भी था। तो चूंकि माइंड संबंधी प्रेशर इनको रहेगा, ये कोई विशेष योग नहीं, हल्की फुल्की रेखाएं बन रही है, तो कहीं ना कहीं ये दबाव फील करेंगे माइंड में, कोई ना कोई प्रकार का टेंशन तो रहते ही रहेंगे। तीस वर्ष के बाद इनकी मूलतः उन्नति है इनके जीवन में, इनके फेट लाइन से भी, इनकी जीवन रेखा से भी, और माइंड रेखा के कुछ ब्रांचेस निकल रहा है, आगे भी कुछ बड़ी बड़ी रेखा है। तो ये तो ये तो इनकी एज हो गई पचपन वर्ष की, ठीक है, पचास बावन वर्ष की। लेकिन तीस वर्ष के बाद मूलतः उन्नति है। माइंड रेखा भी इनकी तीस वर्ष के बाद सपोर्ट वेल है, चंद्र तक गई हुई है और बैलेंसिंग डिस्टेंस अच्छा है। तो दिमाग की देखो यहाँ से साथ थोड़ी दिख रही है, माइंड अच्छा होगा, सोचने समझने की ताकत अच्छी होगी, सोच समझ पाती होंगी, लेकिन ग्रहों के रिगार्डिंग थोड़ी ये दुष्प्रभाव इनको आ रहा है इनके जीवन पर, ठीक है। तो उसके लिए दो तीन मूलतः उपाय हैं, वो करो, देखो कुछ बेनिफिट आ जाए आपके जीवन पर, मुझे लगता है आना चाहिए, ठीक है। लेकिन जो मूलतः परेशानी आपके जीवन पर वो तीस वर्ष से वर्ष तक तो आपको झेलने पड़ेंगे, या किसी ना किसी प्रकार की नॉर्मल परेशानी आपको तीस बत्तीस वर्ष तक तो झेलनी पड़ेगी। उसके बाद देखो तो इनके फेट लाइन, तो फेट लाइन में वैसा कोई योग नहीं देखा, कुछ डिस्टर्ब डिस्टर्ब होकर चली, ठीक है, यहाँ पे तीस वर्ष तक कुछ कुछ डिस्टर्ब चली। तो मेनता ये क्या है ना, कभी साथ मिल गया कभी नहीं मिला, जैसा मैंने अर्लियर बताया। तो मूलतः इनकी फेट लाइन में जो एक स्ट्रॉन्ग पोर्शन आना वो तीस वर्षों के बाद, और एक प्रॉपर्टी के योग भी इंडिकेट कर रही है, तो तीस वर्षों के बाद कुछ प्रॉपर्टी के भी सुख इनको आ सकते हैं, ठीक है, और आगे भी एक बन रही है, तो कहीं ना कहीं तीस वर्षों के बाद इनकी प्रॉपर्टी के योग भी दिख रहे हैं और कहीं ना कहीं इनके जीवन में ठहराव भी दिख रहा है, ठीक है, और वो आगे तक है, ठीक है, लगभग इनके जीवन का लास्ट तक है, कुछ रेखाएं डेवलप कर रही हैं। और देखो तो इनकी माइंड रेखा, इनकी हार्ट लाइन में ऐसे तो इमोशनल होगी, काफ़ी इमोशनल होगी, और जैसा मैंने बताया कि इमोशंस रहे, इमोशंस रहेगा इनके जीवन में, ठीक है, इमोशंस, इमोशंस, ये इमोशंस लेंगी मतलब, ठीक है।
इमोशंस इमोशंस रहेंगे, इमोशंस मेनली रिप्रेजेंट कर रहे हैं इनकी हथेली पर, ठीक है। और चूँकि ऐसा जब हार्ट लाइन है ना, जब जुपिटर तक चला जाए, ठीक है, तो कहीं ना कहीं इंसान अपने परिवार से प्यार करने वाला था, जिनके लिए, जिनसे ये प्यार करता है, वो इस, उनका नेगेटिव पॉइंट हो जाता है, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम रहती है। और चूँकि एक विष्णु योग का फॉर्मेशन है जो कि आगे बढ़ रही है, कि जुपिटर तक एक्सटेंड कर रही है, तो जैसा मैंने अर्लियर इसका साइड इफेक्ट बताया, चूँकि ये साइड इफेक्ट थोड़ा प्रदान करती है जीवन पर। क्या साइड इफेक्ट है कि मे बी पॉसिबिलिटीज़ हैं कि चांसेस होंगे कि इनके जीवन में इनके जो मित्र होंगे उनसे कहीं ना कहीं खटास रिलेशन रहे, ठीक है, या फिर इनके जो रिलेटिव्स होंगे उनसे कहीं ना कहीं एक खटास रहे इनके रिलेशन में, तो ये प्रॉब्लम रहती है। और हार्ट लाइन इनकी थोड़ी डिस्टर्ब मुझे दिख रही है, तो ये हार्ट लाइन बेसिकली क्या रिप्रेजेंट करती है, इंसान थोड़ा सा दिल के मामले में थोड़ा डिस्टर्ब रहता है, क्या करूँ नहीं करूँ, इमोशंस ज़्यादा रहते हैं, इमोशनल रहते हैं, और जिससे जल्दी इमोशनली अटैच्ड हो जाए तो उससे दूर जाने में बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत ज़्यादा। तो ये था इनका पाम का डिस्क्रिप्शन। तो अब बताओ कि इनकी जो उन्नति है बेसिकली वो थर्टी टू के बाद है, ठीक है। और जो नेगेटिव पॉइंट था मैंने इनकी हथेली पे बताया। अब देखो सब चीज़ें सबकी लाइफ में पॉजिटिव नहीं हो सकती, ठीक है। तो बेसिकली जो नेगेटिव था वो चीज़ें मैंने डिस्कस किया इनके पाम के माध्यम से, और जो चीज़ें पॉजिटिव है वो भी मैंने डिस्कस करा इनके हथेली के माध्यम से। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब जरूर करें और लोगों को शेयर जरूर करें। और देखो कुछ जो बुध रेखा का हल्के कटी कटी ब्रांचेस जो मिलते हैं, ये पेट की समस्या, एसिडिटी की प्रॉब्लम रिप्रेजेंट करती है। तो खाना वाना टाइम से लो, और चूंकि आपकी ग्रहों में स्ट्रेंथ कम है तो वो भी आपको स्वास्थ्य में थोड़ी सी परेशानी करेगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं खाना वाना टाइम से लो, फिर दिक्कत नहीं आनी जीवन में। एक केतु माउंट पे मुझे ऐसा लगा कि यहाँ पर हल्की सी फिश बनी, लेकिन वो फिश नहीं है, बेसिकली वो कुछ लाइनों का जो है ना प्रभाव है, जो कि देखो ये कुछ लाइनें ऐसे बन रही हैं, तो बेसिकली इनका कोई मतलब नहीं है, तो इससे चर्चा नहीं किया मैंने। तो ये था इनके पाम का डिस्क्रिप्शन। आगे बत्तीस वर्ष के बाद ठीक ठाक उन्नति अपने जीवन की इच्छाओं की पूर्ति कर पाओगे। उससे पहले की लाइफ थोड़ी सी डिस्टर्ब है आपकी, थोड़ा केयर किया करो, हेल्थ वेल्थ सब पर ध्यान दिया करो, ठीक है। एंड सेकंड वन, और कुछ रेमेडी है मैं आपको दूंगा, अगर आपको इच्छा है सो इच्छा है, हमारी बात समझ में आई तो करना, अदरवाइज़ वो आपकी इच्छा है, ठीक है। मैं किसी को प्रेशर नहीं देता किसी चीज़ों पर, बेसिकली हमारे अकॉर्डिंगली ये आपके योग आ रहे हैं। और अगर आपको ठीक लग रहा है तो हमारा चैनल का वीडियो शेयर करें, क्योंकि देखो मैं सच पे ही आधारित वीडियो बनाता हूँ, झूठ बोल के क्या फ़ायदा अपना, झूठ बोल के कोई फ़ायदा नहीं। अगर नेगेटिव चीज़ें जान पाओगे तभी उसके लिए कुछ रेमेडी कर पाओगे, ठीक है। आपको हमारा वीडियो लाइक अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।